नमस्कार साथियों, आज चर्चा साम्यवादी पार्टी पे होगी और साम्यवादी पार्टी या साम्यवाद की जब चर्चा होती है तो भारत में कम से कम CPI और CPM इन दो पार्टियों पे ज़रूर चर्चा होती है। और ये बड़ी ताज्जुब की बात है कि ये दोनों ही पार्टियाँ या वामपंथी पार्टियों के और भी घटक जो हैं, उनमें जनता को सामान्यतः ये समझ में नहीं आता है कि जब ये सभी के सभी मार्क्सवाद के सिद्धांत पे आधारित हैं तो इनमें फ़र्क क्या है और क्यों इनमें अलगाव हुआ? और ऐसा माना जाता है कि वामपंथी दलों का एक मंच पे ना आ पाना या एक मंच पे आने के बाद फिर अलग अलग छितर या बिखर जाना, ये भी वामपंथ की या वामपंथी आंदोलन के कमज़ोरी का एक बहुत बड़ा कारण था। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो Communist Party ऑफ़ इंडिया है, जिसको हम साम्यवादी पार्टी कहते हैं या हिंदी के छात्र जिसको भाकपा के नाम से अखबारों में भी आप पढ़ते हैं, भारतीय Communist Party. ये जो सीपी, इसको हम लोग CPI कहेंगे और भारतीय Communist Party जो मार्क्सवादी है उसको CPM कहेंगे। समझ की सुविधा के लिए ये आसान है, CPI और CPM. तो CPI जो है, अर्थात जो Communist Party ऑफ़ इंडिया है, उसका वैसे तो जन्म देखा जाए तो विदेश में, रूस में हुआ था, यूएसएसआर में हुआ था, ताशकंद में 1920 में। और जब ताशकंद में इसका स्थापना हुई तो उसके बाद से बहुत सारी क्रांतिकारी गतिविधियाँ भारत में चलने लगी। लेकिन अभी वो असंगठित स्वरूप था बहुत ज़्यादा। और कानपुर जिसको जिसको कि मैनचेस्टर ऑफ़ ईस्ट कहा जाता था, वहाँ पे 25 दिसंबर 1925 को Communist Party का पहला अधिवेशन कानपुर में हुआ। और वहीं से एक प्रकार से भारत में हम कह सकते हैं कि कानपुर से ही Manchester of East Manchester of India से ही एक प्रकार से साम्यवादी पार्टी की शुरुआत हुई। और इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण ये था कि कानपुर उस समय मजदूरों का और फैक्ट्रियों का, कल कारखानों का एक गढ़ माना जाता था और वहाँ पे संगठित मजदूर बहुत ज़्यादा थे। और इसी का परिणाम था कि स्वतंत्रता के बाद चार लगातार जो लोकसभा के चुनाव हुए, वहाँ से कानपुर के एस एम बैनर्जी जीतते थे, जिनको कि वामपंथी दलों का CPI सी वगैरह का सबका समर्थन प्राप्त होता था, वामपंथी दल जिसमें CPI और CPM भी आते थे। लेकिन आज उस कानपुर में वामपंथ का कोई नाम लेने वाला भी नहीं है, वामपंथ का कोई नेता नहीं है, वामपंथ का कोई आंदोलन नहीं है। और ये एक बहुत बड़ा इसका जो, और ये राष्ट्रीय स्तर पर परिदृश्य है। आप देश में भी देखिए तो तमाम राज्यों में, जिन राज्यों में साम्यवादी दलों का प्रभुत्व भी था, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, केरल, कभी किसी ज़माने में उड़ीसा, उस, उन सभी जगहों पे साम्यवादी दल का पराभव हो गया है और इसका एक बहुत बड़ा कारण यह है कि साम्यवाद का विघटन हुआ 1964 में और वहीं से साम्यवादी पार्टी साम्यवादी पार्टी CPI और CPM इन दो दलों में विभक्त हो गई। ये भी बड़े ताज्जुब की बात है कि देखा जाए तो दोनों ही पार्टियाँ अपने को मार्क्सवादी विचारधारा या मार्क्सवादी आइडियोलॉजी से क्लेम करती हैं कि हम उससे जुड़े हुए हैं। तो फिर इनमें विघटन हुआ क्यों? क्या ऐसी बात हुई? और ये इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है कि स्वतंत्रता के बाद से जब चुनाव हुए थे तो 91, 1951 और 52 का जो पहला लोकसभा का चुनाव हुआ उसमें जो Communist Party थी वो संसद में दूसरे नंबर की पार्टी थी। कांग्रेस के बाद सबसे ज़्यादा 16 एमपीज Communist Party के थे। और आज की स्थिति यह है कि आज विघटित रूप में अधिक से अधिक तीन CPM के मेंबर्स पार्लियामेंट में हमारे लोकसभा में हैं। तो ये इस प्रकार से वैसे कभी बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं रहा वामपंथ का भारत में, जिसके कि कुछ कारणों पर अभी हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन जिस तरीके से आज वामपंथ सिमट गया है और एकदम से वो मार्जिनलाइज सा हो गया है इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम में, उससे लगता है कि वामपंथ का कोई न कोई ऐसी गलती इस पूरे आंदोलन ने किया है जिसकी जिसकी उपेक्षा इन दलों ने की है, जिसकी उपेक्षा नेतृत्व में की है। आइए आज बहुत एक महत्वपूर्ण कारण पर चर्चा करते हैं। स्वतंत्रता के बाद से जब भारत में वामपंथी दलों का एक प्रकार से प्रादुर्भाव हुआ और यहाँ पे वामपंथ को अपनाए जाने लगा तो एक बहुत ही कंजीनियल वातावरण इसलिए था कि कांग्रेस भी उस समय, कांग्रेस में एक बहुत स्ट्रांग ग्रुप था जो कि वामपंथ का बड़ा समर्थक था। नेहरू जी स्वयं वामपंथी रुझान के थे और भारत में जिस प्रकार की गरीबी थी, जिस प्रकार की बेरोजगारी थी, जिस प्रकार की लोगों की समस्याएँ थी, असंख्य समस्याएँ थी, उसमें वामपंथ को जर्मिनेट होने के लिए, वामपंथ का अभ्युदय होने के लिए एक बहुत ही यहाँ पे फर्टाइल ग्राउंड थी। लेकिन ये बड़ी ताज्जुब की बात है कि ऐसा नहीं हो सका। तो भले ही आज के नेता वामपंथी कुछ भी कहते हों, लेकिन कोई खास ऐसी बातें ज़रूर थी वामपंथी विचारधारा में या वामपंथी आंदोलन में जो कि भारत की जनता जिसे स्वीकार नहीं कर सकी। आज हम उसके दो विशेष कारणों पर चर्चा करेंगे। पहला कारण तो वामपंथ का एक प्रकार से Religion एंटी रिलीजियस जो अप्रोच है, जिसमें कि मार्क्स ने ये कहा कि religion is the opium of the people तो Religion को भारत में ओपियम कह देना ये एक अपने आप में बहुत ही अजीब सी बात थी, क्योंकि भारत का आदमी बेसिकली रिलीजियस है। वो पूजा पद्धति में विश्वास रखता है, हर घर में छोटा सा मंदिर होगा, हर घर में छोटा सा पूजा का स्थल होगा। हम्म चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, वो मंदिर जाते हैं, मस्जिद जाते हैं, गुरुद्वारे जाते हैं, चर्च जाते हैं। हम सभी लोग एक प्रकार से कह रिलीजियोसिटी यहाँ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, लेकिन जब चूँकि वामपंथी आंदोलन ने Religion को दरकिनार कर दिया तो एक प्रकार से वो भारत के मनोविज्ञान से कट गया। भारत की जो अंतरात्मा थी, भारत के एक आम आदमी की जो इच्छा है कि वो भाई धर्म से जुड़ा रहे, वो Religion से जुड़ा रहे, वो उसको वामपंथियों ने नजरअंदाज किया, जिसका खामियाजा उनको आज तक भुगतना पड़ रहा है। और दूसरा जो महत्वपूर्ण पहलू था कि वामपंथी जो दर्शन है वो एक प्रकार से वायलेंस को एक्सेप्ट करता है। मार्क्स ने जो सर्वहारा की क्रांति का सिद्धांत दिया है कि क्रांति के माध्यम से ही साम्यवाद की स्थापना होगी, तो क्रांति में जो हिंसा का तत्व है वो भी भारतीय जनमानस ने स्वीकार नहीं किया, क्योंकि जिस समय वामपंथी आंदोलन 1920 के बाद 1925 1920 से ऑनवर्ड्स जो है भारत में जब उसकी आगमन हुआ, उसी समय कांग्रेस का जो स्वतंत्रता आंदोलन था वो बिल्कुल पूरे परवान पे था और वो गांधी जी के नेतृत्व में था। और गांधी जी के जो स्वतंत्रता आंदोलन की एक बहुत बड़ी विशेषता थी कि वो Non-Violence को या अहिंसा को अपने पूरे आंदोलन का की आधारशिला बनाए हुए थे। तो उससे भी वामपंथ तालमेल नहीं जमा पाया, क्योंकि यहाँ पे सभी लोग गांधी जी के नेतृत्व में इतने मशगूल थे कि उनको लगा कि वामपंथ कोई बिल्कुल एंटी फ्रीडम मूवमेंट टाइप की चीज बात कर रहा है, क्योंकि वो तो हिंसा की बात कर रहा है और गांधी जी तो हिंसा की बात कर ही नहीं रहे हैं। आप जानते हैं कि चौरी चौरा में 1930 के आसपास जब हिंसा हुई थी, गांधी जी ने पूरा का पूरा आंदोलन कॉल ऑफ कर दिया था और ये कहा था कि नहीं, अभी हम लोग इसके लिए तैयार नहीं। तो गांधी जी हिंसा को जहाँ एक तरफ बहुत खराब मानते थे, वहीं वामपंथियों ने हिंसा को अपने जैसे मार्क्सिस्ट फिलोसफी में जैसा कि है उसका आधारशिला बनाया। तो Religion को दरकिनार करना या Religion की उपेक्षा करना और हिंसा को अपना एक टूल बनाना, ये दो ऐसे फंडामेंटल एरर्स हैं लेफ्टिज्म में कि लेफ्टिस्ट आंदोलन या लेफ्टिस्ट जो नेतृत्व था, लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी भारत के मनोविज्ञान से अपने को सिंक्रोनाइज नहीं कर पाई, भारत के मनोविज्ञान से अपने को जोड़ नहीं पाई, इसलिए आज तक ये वामपंथी यहाँ पे पल्लवित और पुष्पित नहीं हो पाए हैं। लेकिन ये तो एक रही बैकग्राउंड की बात। लेकिन जो कुछ भी यहाँ वामपंथी आंदोलन था उसमें आज हम जानते हैं कि <clears throat> 1964 तक तो ये दोनों एक ही थे, CPI और CPM धड़े एक ही थे, लेकिन इन दोनों में 1964 में एक विभाजन हो गया और तब से CPI और CPM ये दो अलग राज, राजनीतिक दलों के रूप में मान्य है। भले ही दोनों राजनीतिक दल राष्ट्रीय स्तर पे काम करते हैं, उनकी राष्ट्रीय मान्यता है, लेकिन अगर कायदे से देखा जाए तो अब उनमें राष्ट्रीय नाम की कोई चीज बची नहीं है। अब वो कुछ देश के कुछ पॉकेट्स में, कुछ बहुत छोटे छोटे राज्यों में सीमित होकर रह गए हैं, क्योंकि उनके इसकी जन स्वीकार्यता नहीं है। तो आज इस पर चर्चा करते हैं कि इनमें विभाजन हुआ क्यों, इनमें विघटन हुआ क्यों, CPI और CPM में विघटन हुआ क्यों। इसके तीन प्रमुख बहुत कारण हो सकते हैं। पहला कारण तो ये था कि जब स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था उसी समय आप जानते हैं कि विश्व युद्ध की भी विभीषिका से हम लोग गुजर रहे थे, पूरा विश्व गुजर रहा था। और चूँकि भारत का जो समाजवाद, ये साम्यवादी आंदोलन था, साम्यवादी दल था, इसकी इसकी ओरिजिन ताशकंद और रूस की थी, यूएसएसआर में हुई थी, इसलिए ये कहीं अपने को रूस से और मार्क्सवादी विचारधारा से अपने को जुड़ा हुआ महसूस करता था और ये महसूस करता था कि जो रूस का शत्रु है, वो रूस की विचारधारा का शत्रु है, वो CPI का भी शत्रु है या वो वामपंथियों का भी शत्रु है, Communist Party का भी वो शत्रु है। और इस प्रकार से जो यहाँ पे एक तो ये दृष्टिकोण था और इसलिए जब एक प्रकार से रूस और चीन में थोड़ा सा तनातनी हुई, स्टालिन की डेथ के बाद उन्नीस सौ तिरपन में 1953 में स्टालिन की डेथ हुई और उसके बाद से रूस और चीन में वैचारिक स्तर पर लेके मतभेद होने लगे और इसलिए मतभेद हुए कि सोवियत संघ ने यह माना कि भाई Peaceful Co-existence को एक एम, डिप्लोमेटिक एम की तरीके से माना जाए, उसको एक अपना राजनयिक टूल बनाया जाए कि चलिए ठीक है, और इसलिए आ, माना जाए कि जो लोकतांत्रिक तरीके हैं उस लोकतांत्रिक तरीकों से भी साम्यवाद आ सकता है। जबकि चीन ने Mao के उस समय Mao का नेतृत्व आ चुका था, Mao के नेतृत्व में जो चीन में साम्यवादी विचारधारा आई उसने इसको बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया और कहा कि नहीं साहब, रूस तो बिल्कुल जो है Revisionist हो रहा है, संशोधनवादी हो रहा है और रूस जो है वो उससे हमारा वैचारिक विभेद है, क्योंकि हम लोग तो एक मिलिट्री सोल्यूशन चाहते हैं कि जो लोग कैपिटलिस्ट हैं उनके साथ एक बाकायदा मिलिट्री संघर्ष होना चाहिए, खूनी क्रांति होनी चाहिए और तब जाके हम लोग जो है उसको स्वीकार करेंगे कि उस माध्यम से हम साम्यवाद की स्थापना का प्रयास करेंगे। तो जहाँ रूस Peaceful Co-existence और डेमोक्रेटिक मीन्स से साम्यवाद की स्थापना के लिए तैयार हो गया था, वहीं चीन इसके लिए तैयार नहीं हो गया था। और ये जो दृष्टिकोण था ये इतना गहरा हुआ कि 1969 में रूस और चीन के बीच में बाकायदा एक प्रकार से कॉन्फ्लिक्ट हुआ, संघर्ष हो गया। और जब ये चल रहा था आ, आ, सारा का सारा द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान और उस 1950s में, उसी समय हमारा जो भारत में साम्यवादी दल था वो उसमें भी दो खेमे बन गए। एक प्रो सोवियत ग्रुप था जो कि सोवियत रूस का समर्थन करता था और एक चीन समर्थक ग्रुप उसमें जो कि रेडिकल था, जो एग्रेसिव था, वो बन गया। और इस प्रकार से ये जो रेडिकल्स थे इन लोगों ने वास्तव में एक ऐसा माहौल पैदा कर दिया और उसमें ऊपर से करेले पे नीम चढ़ा। 1962 में जो भारत और चीन का युद्ध हो गया उसने भी एक प्रकार से विभाजित कर दिया इन पूरे खेमे को। एक चीन समर्थक जो था वो CPM रेडिकल्स अब चीन के समर्थक होने लगे एक प्रकार से, जो कि चाहते थे कि नेहरू को उतना समर्थन इस युद्ध में न दिया जाए, जबकि CPI ये चाहती थी कि राष्ट्रीय महत्व का मुद्दा है और इसमें नेहरू को पूर्ण समर्थन दिया जाना चाहिए। तो ये भी एक फ्लैश पॉइंट था। ये भी रूस चीन रूस चीन के बिटरनेस के साथ साथ भारत चीन का जो युद्ध हुआ उन्नीस सौ बासठ का, वो भी इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण का महत्वपूर्ण भूमिका निभाया। और इसी के परिणाम स्वरूप युद्ध के बाद, भारत और चीन के युद्ध के बाद एक प्रकार से हम देखते हैं कि उन्नीस में आ, ये विभाजित हो गया CPI जो है दिल्ली में इसकी एक नेशनल काउंसिल की मीटिंग हुई और उस नेशनल काउंसिल की मीट CPI की पार्टी की मीटिंग में बाकायदा तीस बत्तीस सदस्य जो है वॉकआउट कर गए और बाद में कलकत्ता में जाकर उन्होंने एक कहा कि भाई हम रियल Communist Party का संगठन कर रहे हैं और उसका नाम उन्होंने भारतीय Communist Party मार्क्सवादी दिया। तो इस प्रकार से भारतीय मार्क्सवादी Communist Party मार्क्सवादी जब बन गई तो ऐसा देखा गया कि असली साम्यवादी पार्टी वही उभर के आ गई और CPI पिछड़ गई। तो 1964 के बाद से हम देखते हैं कि भारत में CPI पीछे चली गई और CPM आगे आ गई। तब से बराबर CPM ही को भारत में Communist Party का एक प्रकार से अग्रणी या मुखिया माना जाता है। और ये पार्टी जैसा कि हम देखते हैं कि वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, केरल और शुरुआत में थोड़ा बहुत उड़ीसा में अपना डोमिनेंस दिखाती थी। लेकिन <clears throat> इसमें भी एक वो हुआ कि 1964 में तो ये वो हुआ और 1967 में खुद CPM ने वेस्ट बंगाल में एक मिलीजुली सरकार बना दी, यूनाइटेड फ्रंट सरकार कहा जाता है। और जब CPM ने एक मिलीजुली सरकार वेस्ट बंगाल में बनाई तो एक जो और रेडिकल ग्रुप था जो जिसको कि Charu Mazumdar हेड करते थे, उन्होंने अक्यूज किया CPM को कि अब आप Revisionist हो रहे हैं, आप जो है संशोधनवादी हो रहे हैं और आप उतने लेफ्टिस्ट नहीं रहे जितना कि आपको होना चाहिए था और आप आर्म स्ट्रगल का सहारा छोड़ के आपने वेस्ट बंगाल में एक डेमोक्रेटिक मीन से साम्यवाद की स्थापना, तो आप भी तो CPI के ही पदचिन्हों पे चल रहे हैं। और इस प्रकार से Charu Mazumdar जो थे उन्होंने एक्यूज किया CPM को कि अब आप Revisionist हो गए। उन्होंने अपना एक अलग से ग्रुप बना लिया और जिस ग्रुप को कि एक प्रकार से उन्होंने नाम दिया कि Communist Party of India Marxist Leninist, अर्थात CPI एम एल। तो आपने तीन जो अक्सर सुने होंगे CPI, CPI एम और CPI एम एल, ये तीनों इंटरेस्टिंग इसलिए हैं कि ये <laughs> एक दूसरे को एक्यूज करते हैं कि you are little, you are less leftist than what you ought to be. और इस प्रकार से जितना ही रेडिकलाइजेशन होता जाता है उसी लाइंस पे कि CPI is least radical, CPM is more radical and CPI ML is most radical. तो इस प्रकार से हम तीनों का डिफरेंशिएशन देख सकते हैं। और ये जो Charu Mazumdar साहब थे, इन्होंने ही नॉर्थ बंगाल में एक प्रकार से नेक्स्ट वहां पे नक्सलबाड़ी जिला था जहां पे कि हिंसा इत्यादि की शुरुआत कर दी। वहीं से नक्सलबाड़ी से ही फिर जो हिंसा का कार्यक्रम शुरू हुआ वो नक्सलाइट मूवमेंट के रूप में आज तक बना हुआ है और हमारे लिए पूरे देश के लिए एक सिरदर्द सा माना जाता है। तो ये दूसरा एक कारण था कि भाई वो लेस लेफ्टिस्ट और मोर लेफ्टिस्ट को लेके ज़्यादा अपने को एक प्रकार से अलग अलग महसूस करते थे। दूसरा जो कारण था CPI और CPI और CPM के विभाजन का, वो था कि स्वतंत्रता के पहले तो कोई ऐसी खास दिक्कत नहीं थी। साम्यवादियों ने कभी कांग्रेस से एक प्रकार से कंफ्यूज्ड स्टेट ऑफ़ उनका रिलेशनशिप रहा है हमेशा। और 1935 तक तो उन्होंने कभी कांग्रेस से कोई संबंध ही नहीं रखा, क्योंकि <clears throat> वो अपने ही उसमें मशगूल थे। 1925 में 10 साल तक तो वो अपने संगठनात्मक गतिविधियों में रहे कि हम कैसे अपने को ऑर्गेनाइज करें। और लेकिन धीरे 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 जो कांग्रेस के अंदर एक समाजवादी घटक था, कांग्रेस सोशलिस्ट सेंटर जिसको हम कहते हैं, उस पर क्योंकि बहुत सारे कनेक्शंस थे वामपंथियों से उन लोगों के तो कांग्रेस के साथ सहयोग करने का उन पर प्रेशर बनने लगा और बहुत सारे वामपंथी जो है वो एक प्रकार से कांग्रेस के साथ आने को तैयार हो गए। लेकिन फिर भी 1947 में जब <clears throat> स्वतंत्रता डिक्लेयर हुई तो CPI का स्टैंड बड़ा अजीब सा था। उन्होंने कहा कि ये एक बिल्कुल लाई है, ये एक झूठ है इस प्रकार की स्वतंत्रता, और वास्तव में हमको स्टेट के साथ एक खूनी संघर्ष करना चाहिए, आर्म्ड स्ट्रगल करना चाहिए। और स्वतंत्रता की ईव पे CPI ने जो स्टैंड लिया, ये बड़ा घातक सिद्ध हुआ उनके लिए, क्योंकि पूरा देश एक प्रकार से स्वतंत्रता आंदोलन में लिप्त था और बड़े आराम से बहुत ही खुश था कि चलिए देश को किसी तरीके से स्वतंत्रता मिली, निजात मिली, कॉलोनियलिज्म से जान छूटी। और लेकिन CPI का स्टैंड एक प्रकार से लोगों के गले नहीं उतरा। खैर, CPI ने इसको रियलाइज किया और उन्नीस सौ इक्यावन अर्थात 1951 आते आते उन्होंने कहा कि नहीं जी, हम भी भारत में लोकतांत्रिक तरीके से ही साम्यवाद की स्थापना के लिए संघर्ष करेंगे, प्रयास करेंगे। उन्होंने पहला इलेक्शन लड़ा और पहला इलेक्शन, जैसे कि मैंने आपको बताया कि Communist Party भारतीय लोग भारत में सेकेंड लार्जेस्ट पार्टी बन के उभरी थी। तो ये एक कांग्रेस को जो समर्थन दिया गया साम्यवादी दल के द्वारा, ये भी एक प्रकार से लोगों के गले नहीं उतरा जो रेडिकल्स थे। और रेडिकल्स हमेशा ये चाहते थे कि आर्म्ड स्ट्रगल से जो है साम्यवाद की स्थापना का प्रयास किया जाए, और कांग्रेस के साथ संबंधों को लेकर जो पार्टी उत्साहित थी वो CPI हो गई, और कांग्रेस से अलग होके एक रेडिकल तरीके से साम्यवाद की वकालत करने वाले लोग उससे अलग हो गए। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि फिर उसमें भी एक और रेडिकल ग्रुप Charu Mazumdar के नेतृत्व में आया। तो इस तरीके से कांग्रेस को लेकर आज तक जो CPI और CPM या वामपंथी खेमा है वो एक सही दृष्टिकोण नहीं समझ पाता है कांग्रेस से उसका कैसा रिलेशनशिप होना चाहिए। इसलिए ये भी कांग्रेस के प्रति भी उनका जो दृष्टिकोण रहा है वो भी आ, आ, उसमें कंफ्यूजन होने से भी लोगों को लगता है कि वामपंथ का रवैया ठीक नहीं है। और तीसरा जो डॉक्ट्राइनल डिफरेंसेस थे दोनों के, आइडियोलॉजिकल तो मूरिंग एक ही है, आइडियोलॉजिकल तो फाउंडेशंस Marxism ही है।
इसलिए वहाँ तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। लेकिन जहाँ तक बात रही कि उनके कुछ आप डॉक्ट्राइनल कॉमननेस होने के बाद भी कुछ आइडियोलॉजिकल कॉमननेस होने के बाद भी कुछ सैद्धांतिक मतभेद एक दूसरे से हैं। और सैद्धांतिक मतभेद जैसा कि मैंने आपको बताया कि वही इश्यू पे है आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट वाले कि भाई जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एक खेमा था जो कि रेडिकल था, वो मानता था कि भाई आ, सरकार से किसी प्रकार के संबंध नहीं रखना है, हमको तो आर्म्ड स्ट्रगल की तरफ़ ही चलना चाहिए। और इसलिए वो आर्म्ड स्ट्रगल को प्रमोट करता था और गवर्नमेंट अर्थात उस समय जो भी गवर्नमेंट थी भारत में, उस गवर्नमेंट से वो कोई भी ट्रक नहीं रखना चाहता था, जब कोई भी संबंध नहीं रखना चाहता था, चाहता था कि हम इसको डैमेज करें और इसको ये देखें कि ये एक प्रकार से भारत जो संघर्ष कर रहा है वो एक कैपिटलिस्ट स्टेट के बिहाफ पे संघर्ष कर रहा है, इसलिए हमें भारत का अपोज करना चाहिए। तो एक खेमा था जो कि CPI एम एम के रूप में जाना गया, उसका मानना ये था कि हम हम भारत को सहायता देके, इंग्लैंड को सहायता देके कि हम कैपिटलिस्ट स्टेट को सहायता दे रहे हैं, लिहाजा हम उसको क्यों सहायता दें, हम सोवियत रूस का साथ क्यों न दें। लेकिन जो दूसरा खेमा था वो ये मानता था कि भाई <clears throat> अगर भारत ही नहीं बचेगा और इंग्लैंड ही नहीं बचेगा तो फिर भारत में साम्यवाद आएगा कैसे। लिहाजा भारत अभी फिलहाल भारत को और इंग्लैंड के साथ काम करके यहाँ पे पहले स्वतंत्रता प्राप्त की जाए और बाद में फिर उसको देखेंगे कि कैसे यहाँ पे साम्यवाद की स्थापना की जाए। तो एक लाइन ये था। फिर जैसा कि मैंने आपको बताया कि सोवियत रूस और चीन के बीच में जो वैचारिक मतभेद थे वो भी अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण थे, वो भी एक तरह से बढ़ते गए, यहाँ पे दरार बढ़ती गई। और कुछ चीजें ऐसी थीं कि जैसे कि CPI एक दूसरा दृष्टिकोण लेती थी माइनॉरिटीज के प्रति और CPM एक दूसरा दृष्टिकोण लेती थी। उनके CPM ऐसा मानती थी कि जो माइनॉरिटीज हैं उनको सेसेशन का राइट है। माइनॉर CPM मानती थी कि जो तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और केरल में जो हमारी जड़ें हैं वहां पे हमको आर्म्ड स्ट्रगल करना चाहिए वगैरह वगैरह, ट्रेड यूनियंस वगैरह को सपोर्ट करने का तो दोनों का ही कॉमन था। तो इस प्रकार से ये तीन जो फंडामेंटल्स हैं कि उनमें छोटे छोटे जो डॉक्ट्राइनल डिफरेंसेस थे मार्क्सिस्ट फिलोसफी के रेडिकलिज्म पे, रेडिकल स्वरूप पे, या मार्क्सिस्ट फिलोसफी मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी को किस तरीके से भारत में लागू किया जाए, साम्यवाद को कैसे लाया जाए, एक कथा की पीसफुल तरीके से लाया जा सकता है, एक कथा की आर्म्ड स्ट्रगल से ही लाया जा सकता है, CPI वर्सेस CPM. दूसरा कांग्रेस को सहयोग देने पे डिफरेंसेस थे, एक कहता था कांग्रेस को सहयोग दे के, दूसरा कहता था कि बिल्कुल नहीं। और तीसरा जो था वो एक प्रकार से सोवियत और चीन के बीच में जो डिफरेंसेस थे उसके आधार पर उनमें कुछ तनातनी आई थी। इन तीन कर, विशेष कारणों से ये तीनों ये दोनों CPI और CPM एक दूसरे से अलग हुए थे और इसीलिए ये इनके पतन का बहुत बड़ा कारण है। और हम देखते हैं कि सीताराम येचुरी जी जो कि CPM के जनरल सेक्रेटरी बनाए गए 2015 में और फिर 2018 में पुनः निर्वाचित हुए उसके जनरल सेक्रेटरी। उनके एजेंडा पे ये चीज रिपोर्टेड है कि वो चाहते हैं कि किसी तरीके से CPI और CPM इन दोनों का एक प्रकार से पुनः मेलजोल हो जाए, दोनों में पुनः विलय हो जाए, जिससे कि वामपंथी आंदोलन को भारत में सशक्त किया जाए और दक्षिण पंथ से संघर्ष किया जा सके। तो let us सी कि ऐसा हो पाता है कि नहीं। और लोकतंत्र में तो वैचारिक स्पर्धा के लिए बहुत स्थान है, चाहे वाम पंथ हो चाहे दक्षिण पंथ हो, जनता जिसको समर्थन देगी वही आगे बढ़ेगा। लेकिन एक छात्र के रूप में हम लोगों को ये जानना चाहिए कि CPI और CPM के फंडामेंटल डिफरेंसेस क्या थे, क्यों थे और क्यों इनका विघटन हुआ। Thank you very much.